फिल्म इंडिस्ट्री को एक सौ साल हो चुके हैं लेकिन महमूद जैसा कॉमेडियन आज तक देखने को नहीं मिला आज महमूद साहब की 85 वी बर्थ इनिवर्सरी है महमूद सिर्फ एक कॉमेडियन ही नहीं अच्छे डाइरेक्टर, प्रोड्यूसर और सिंगर भी थे महमूद ने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत फिल्म CID से की थी फिल्मों में आने से पहले महमूद मीना कुमार के टेनिस कोच थे टेनिस सिखाते सिखाते महमूद को मीना कुमारी की बहन मदू से प्यार हो गया और दोनों से शादी कर ली तब तक महमूद ने फिल्मों में काम करना शुरू नहीं किया लेकिन मदू के साथ उनकी शादी ज्यादा समय तक टिक नहीं पाई महमूद डायरेक्टर प्येल संतोशी के ड्राइवर भी रहे थे महमूद ने जब फिल्मों में काम करना शुरू किया तो एक नए अलेवल सेट कर दिया महमूद देखलोते ऐसे एक्टर थे जिनके डायलॉग पूरे होने के बाद सेट पर जम कर तालियां बजा करती थी उस जमाने में महमूद पहले ऐसे कॉमेडियन बने जिनकी तस्वीर फिल्म के पोस्टर पर हीरो के साथ रहा करती थी फिल्म में कितना भी बड़ा हीरो की नहो दर्शक सिनेमा घरों में महमूद को देखने जाया करते थे महमूद कभी डायरल लॉग बोलने से पहले रेहरसल नहीं करते थे लोगों की माने तो महमूद की परसनालिटी ऐसी थी कि वो जब सेट पर खड़े होते थे तो हीरो अपनी शर के बटन बंद कर लिया करते थे उस वक्त महमूद ही ऐसे कॉमेडियन थे जिन्हें हीरो से ज़्यादा फीस मिला करती थी इस वज़े से कई हीरो उनसे चिड़ते भी थे महमूद की सबसे यादगार फिल्म को वारा बाप है ये महमूद की असल जिंदगी पर आधारे थी उनका बेटा मकदू मली जिन्हें सब प्यार से मिक्की अली बोलते थे वो पोलियो के शिकार हो गए महमूद ने उनके इलाज के लिए क्या कुछ नहीं किया उन्हें विदेश ले गए काफी पैसा खर्च किया लेकिन फिर भी मकदू ठीक नहीं हो पाए तो उन्होंने अपना दुख अपनी इस फिल्म में दिखाया महमूद की जिन्दगी में ऐसा समय भी आया जब उन्हें बलिवोड की एक स्टार से प्यार हो गया था इस एक ट्रेस का नाम अरोना ईरानी है जी हां अरोना और महमूद के प्यार के किससे मीडिया में चाय हुए थे लेकिन अपनी जुबान से दोनों ने इस बात को कभी नहीं का बुला लेकिन एक इंटर्व्यू में अरोना ईरानी ने अपने और महमूद के रिष्टे का खुलासा किया था अरोना ने कहा था हां हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे शायद दोस्त से भी ज्यादा इसे आप आकरशन भी कह सकते हैं लेकिन हमने कभी शादी नहीं की हम कभी प्यार में नहीं थे अगर होते तो इस रिष्टे को हम जरूर आगे बढ़ाते प्यार कभी खत्म नहीं होता वो तो हमेशा रहता है लेकिन मैं अपने पास्ट को भुला चुकी हूँ अरोना ने कहा लोगों ने हमारे रिष्टे को घलत तरह से लिया शायद इसलिए हमारी शादी की भी अफवाग उड़ी हमने बहुत सी फिल्मे साथ में की और हमारी के मेस्ट्री बहुत अच्छी थी मैं अपनी उम्र के उस पड़ाव में थी जब आकर्शन होना स्वाभाविक था लोग बात करते रहे और हम अवोयड करते रहे